हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो टाइम जो है वो हो चुका है दो बजकर बीस मिनट और लंच हो गया है और मैं हो गई हूँ रेडी। मैंने ना वही पुराना वाला सूट पहना है मतलब जो शिमला से आते हुए पहना था तो मैंने धुला नहीं, क्योंकि यहाँ से गए तब भी धुल दिया था और कपड़े ख़राब हो जाते ये सारा वर्क ख़राब हो जाता है। तो मैंने ऐसे ही रखा था टांग कर दरवाज़े के पीछे। अभी पहन लिया है और मैं जा रही हूँ रामपुर। बर्तन वर्तन भी सब कुछ हो गया है। क्यों जा रही हूँ? क्योंकि कपड़े जो हैं वो देने हैं, एक तो ठीक करने वाले देने हैं जो सीमा जी ने दिए हैं और क्योंकि टेलर के पास ना एक एक महीना लग जाता है और सिस्टर का सूट भी है, एक अपना भी है सिलने को देने हैं तो ये मैंने यहाँ पैक कर दिया है पैक और एक्चुअली भाई जा रहा था, मेरा कोई प्रोग्राम नहीं था तो भाई जा रहा था, उसकी आज गाड़ी की सर्विसिंग है तो उसके लिए वो जा रहा था रामपुर तक तो मैंने कहा, यार जब जा रहा है मेरा काम कर दियो। पर उसने मना कर दिया कि मैं नहीं जाता अकेले, मुझे नहीं मालूम, मुझे गाड़ी का काम करवाना है, तुम साथ में चल पड़ो। तो फिर मैं हस्बैंड को बोल रही थी, आप चले जाओ। उन्होंने कहा, मैं शॉप देख लूँगा, तुम ही चली जाओ धीरे धीरे भाई के साथ इजीली चली भी जाना और ले भी आएगा। तो मैंने कहा, ठीक है। और तबीयत जो है वो काफ़ी हद तक ठीक है, वो हाँफना, वो सांस फूलना बंद हो चुका है और जैसे पहले लग रहा था ना एकदम से वो सब ठीक हो गया है, अब ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, <clears throat> सिर्फ थोड़ी सी वीकनेस है और वो तो रहेगी, काफ़ी टाइम रहेगी वीकनेस। दवाइयाँ भी खा रहे हैं ना तो उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो ये मैंने इधर पैक कर दिए हैं, आ, अपनी ही शॉप के सूट है ये। तो <clears throat> अब हम निकलेंगे रामपुर, बस वो भी पहुंचने वाला है, बिथल पहुंच रहा और मेरे साथ जा रहा है। मतलब इन लोगों को चैन नहीं है। मैं बोल रही थी दोनों भाई बहन घर में रह लो, पर नहीं, जब मार्केट जाने की बात आ गई तो पता है वहाँ पे कोरोना फैला हुआ है, पर आजकल तो नहीं है।
कोरोना से हमको डर है।
आ, क्या कहते टेलर भैया को फ़ोन किया था तो उन्होंने कहा वो शॉप पर ही है, अब ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो आए थे उन्हें क्वारंटाइन कर दिया है, तो अब इतना खौफ नहीं है, पर अपनी सेफ्टी के साथ जाना पड़ेगा।
भी होगा ऐसा।
तो मैंने सोचा, मैंने कहा चलिए वीडियो भी स्टार्ट कर देती हूँ अपना और चलते हैं रामपुर, देखते हैं बाज़ार का एक चक्कर काट लेंगे, देखेंगे कुछ ज़रूरी आइटम मिली तो ले आएंगे।
सैनिटाइजर डाल दिया।
और सैनिटाइज़र नहीं डाला मैंने, ले ले सैनिटाइज़र आगे रखा है कहीं, वैसे गाड़ी में है उसकी, पर ले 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 रख, हर शॉप में दे देते हैं सैनिटाइज़र, ऐसा कुछ नहीं है, गाड़ी में भी है।
सेवलॉन वाला लूँ या
तो अब निकलते हैं। पहले सोच रही थी ना आज मैं ये स्लुका ही पहन लूँ, पर इससे भी मेरे ना ये दुख जाती है, अब सर्दियों में ज़्यादा सर्वाइकल वाली प्रॉब्लम रहती है। तो अब निकलते हैं। दुपट्टा कहाँ है मेरा?
हस्बैंड भी अभी अभी गए हैं शॉप वो लेके, लंच करके और बस अभी शॉप की तरफ़ ही निकलते हैं। भाई को मैंने पूछा भी नहीं कि वो खाना खाएगा कि नहीं। तो चलिए मैं उसको फ़ोन करती हूँ, उसे पूछ लेती हूँ उसने लंच किया कि नहीं। फिर निकलते हैं रामपुर।
भाई को मैंने फ़ोन किया था तो भाई ने कहा है वो लंच नहीं करेगा और बस तो हम लोग शॉप की तरफ़ जा रहे हैं। मैंने उसे कहा था कि हाँ तू शॉप पर रुक जाना, हम लोग वहाँ होंगे। तो थोड़ा काम भी था शॉप पे क्योंकि सूट लेने थे वहाँ से सिलने देने के लिए। एक वहाँ पर रखा था तो फिर हम चले गए, जा रहे हैं अभी शॉप। और धूप जो है वो इतनी तेज़ है ना, बहुत ज़्यादा तेज़ धूप है। और यहाँ रोड पर ना डर लगा रहता है, गाड़ियाँ जो है इतनी तेज़ चलती है, पता ही नहीं लगता। तो बस वही मैं बार बार देख रही थी। तो बस अब हम पहुँच गए हैं शॉप के पास। काफ़ी लोग पूछते हैं कितनी दूर है तो बस थोड़ी ही दूर है, पाँच मिनट में पहुँच जाते हैं। तो ये रही हमारी शॉप और हस्बैंड जो है वो यहाँ पर थे बिज़ी तो बस हमने ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया, अपना सामान उठाया और उतनी देर में भाई भी आ गया था। तो बस हम निकल गए हैं और वेदर देखिए कितना प्यारा हो रहा है ना। और एक आधी बारिश की ज़रूरत है और बारिश हो जाए ना सब कुछ क्लियर हो जाएगा, पेड़ पौधे बिल्कुल एकदम से साफ़ सुथरे हो जाएँगे। और बस अब हम निकल गए हैं और भाई जो है वो पहले हमें छोड़ेगा, उसके बाद अपना काम करेगा, फिर हमें लेने आ जाएगा। रामपुर पहुंचकर सबसे पहले हम लोग गए टेलर के पास जहां हमारा काम था और इधर उधर हम कहीं नहीं गए। हाँ सूजल साथ में था तो वो परेशान करता है थोड़ा, मम्मा इधर चल लेते हैं, उधर चल लेते हैं, ये देख लेते हैं, होता ही है बच्चों का। तो बस हम लोग एक दो शॉप में गए क्योंकि लाइनिंग का कपड़ा मुझे थोड़ा लेना था। उसके बाद वैसे ही चलते चलते थोड़ा आगे तक चले आए क्योंकि भाई को अभी टाइम लगना था तो भाई ने कहा रुक जाओ थोड़ी देर। तो दो किलोमीटर पीछे जाकर उसकी सर्विसिंग थी तो उसने कहा था रुक जाओ, जब मैं फ्री हो जाऊंगा फ़ोन कर दूंगा।
तो हमारा मार्केट में जो काम था वो हो गया है, टेलर तक ही था बस, वहाँ से थोड़ा एक राउंड बाज़ार का हमने मारा और उसके बाद हम आ गए हैं वापस। और रहने दे कोई नहीं है यहाँ पे, अभी खाली है सारा, तो बहुत ज़्यादा रश नहीं है, कम है, मतलब जैसा दूसरे टाइम में होता था, पहले के टाइम में होता था, बहुत कम है। लोग मतलब डर रहे हैं अब, अच्छी बात है, डरेंगे तभी बचेंगे। तो बस भाई जो है, भाई का भी काम हो गया है, वो आ रहा है लेने, तो अभी हम जा रहे हैं ऊपर, वेट करेंगे उसका यहाँ ऊपर।
चलिए, सांस फूल जाती है सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते। और इसने मुझे इतना परेशान किया ना आज, बहुत ज़्यादा।
तो हमारी खासियत है।
मैं फ्रंट बैठ तो बस पाँच मिनट हम लोग रोड पे खड़े हुए और उतनी देर भाई हमें लेने आ गया था और इसका काम भी जल्दी जल्दी हो गया। अगर गाड़ी में जाओ ना, फटाफट से काम अपना हो जाता है और वापस हो जाते हैं, नहीं तो बस इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है और डर रहता है। और यहाँ देखिए कितनी तेज़ ये गाड़ी चलाता है और मुझे ना बहुत ज़्यादा डर लगता है जो तेज़ गाड़ी चलाते हैं। तो मैं इससे बोल रही थी धीरे चल और ये उतना ज़्यादा तेज़ चलता है। तो बस इसके बाद मैं घर पहुँच गई और सीधी गई बुआ के घर। जाना ना बू?
नहीं मेरे को शर्म आती है।
तो ये है छोटी सी प्यारी सी आरुषि और लावण्या इसके घर पे थी, बुआ की बेटी ये है जो हमारे नेबर है। तो बस ये डांस कर रही थी, मैंने कहा थोड़ा सा आप लोगों को भी दिखा देते हैं। तो पूरा दिन इन्होंने खूब मस्ती की, इसे मैं यहाँ छोड़ कर गई थी।
तो अभी टाइम जो है वो हो गया है साढ़े सात का और <clears throat> पहुँच गई थी मैं। आ, पता नहीं टाइम क्या हुआ था, अंधेरा हो गया था। भाई को सामान लेके दिया, भाई गया है मायके मतलब मम्मी के पास। और तो भाई गया है मम्मी के पास, आज ऑफ़ था उसका, सर्विस के बाद वो वहाँ चला गया। और अभी हस्बैंड आए हैं शॉप से और हम पी रहे हैं चाय, ब्लैक टी तुलसी वाली। आजकल ना हमने मतलब दूध वाली चाय जो है वो बिल्कुल नहीं पीते हैं, अब यही वाली चाय पीते हैं। और लावण्या को डांट पड़ रही है क्योंकि उसको होमवर्क है ना बहुत पेंडिंग चार दिन का, तो बस उसको गुस्सा आ जाता है जब होमवर्क सभी बच्चों को आता होगा, बहुत कम बच्चे ऐसे होते होंगे जिनको मतलब खुशी होती है होमवर्क करते हुए। तो बस उसी के लिए फिर ये लड़की चैं चैं करती चिड़चिड़ी हो जाती है कि कर रही हूँ कर रही हूँ। तो बस ये जो सूट है ना ये टेलर ने वापस दे दिए जो सीमा जी ने भेजे थे। उन्होंने कहा है कि आजकल देखो नवरात्रे हैं, दिवाली, दशहरा, शादियाँ, करवा चौथ सब कुछ इकट्ठा आ जाता है और शादियों की इतनी ज़्यादा डेट होती है ना, तो उन पे भी प्रेशर पड़ जाता है। उन्होंने कहा ये तो नहीं हो पाएगा, ये करवा चौथ के बाद होगा, प्लीज़ समझो। तो मैंने कहा भैया प्लीज़ आप भी समझो, आ, किसी ने प्यार से भेजे हैं, मुझे पहनने हैं, शादी है। तो फिर भैया ने कहा ठीक है एक काम करो, घर लेके जाओ, इसको पूरा उधेड़ कर देना क्योंकि ये इसकी कटिंग दोबारा होगी। तो फिर उन्होंने कहा है ये पूरा खोल के देना, तो अब मुझे ये खुद से खोलने पड़ेंगे, उसके बाद किसी के पास भिजवा दूँगी या खुद ही जाना पड़ेगा। रामपुर बहुत कम लोग जाते हैं आजकल, तो अब देखते हैं क्या होगा।
मम्मा
हाँ अब क्या नहीं हुआ,
मेरी ज्योमेट्री इसके नीचे है।
निकालो। तो ये हेलो कर दो भाई, नहीं दिख रहे यार, इधर आओ।
हेलो कर रहे हैं। तो अब मैं पीऊँगी चाय। इन्होंने फटाफट से अपनी चाय पी। तुमने चाय पी ली? मैं नहीं पी सकती गरम गरम चाय <clears throat> तो मैं ठंडी चाय पीती हूँ।
इसके नीचे
इसके नीचे क्या कर रहा है ज्योमेट्री बॉक्स?
नीचे चले गया।
निकालो। तो अब मैं कराती हूँ लावण्या को होमवर्क और दाल जो है वो दोपहर में बनाई थी, वही रखी है हमारे पास और देखते हैं चावल बनाएँगे थोड़े से और चपातियाँ बनाएँगे।
आओ
भैया को बोलो, ठहरो मैं निकालती हूँ।
मैंने निकाल दिया।
तो चलिए पहले मैं इसके साथ ये ना यहाँ सारा पूरा, मुझे चाय तो पीने दो यार। हाँ क्या कहते हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स बोल रहे थे ना कि आपके मम्मी पापा कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं। तो मेरे मम्मी पापा जो हैं, वो पापा मेरे शिमला में जॉब करते हैं और मम्मी आजकल गाँव में हैं, शिमला भी रहते हैं। इसकी ज्योमेट्री बॉक्स निकाल दो यहाँ से।
ज्योमेट्री नीचे बैठ के नीचे है इसके।
तो काफ़ी कमेंट थे पिछली वीडियो पे आपके मम्मी पापा कहाँ रहते हैं। तो पापा अकेले रहते हैं और पापा खुद से ही खाना बनाते हैं, भाई भी खुद से खाना बनाता है, सब लोग अलग अलग है।
या मुझे पता है।
तो मम्मी घर का काम चला था, पिछली सर्दी से मम्मी यहीं पर है और फिर ये रहता है ना, अभी दाल लगाई, फिर थोड़े टाइम को चले जाते हैं, फिर दाल की निंदाई करने को आ जाती है, फिर दाल निकालने को आ जाती है। उससे पहले सेब का सर्दियों में पूरा वो रहता है, तौलिए वगैरह करने हैं, सेब की देख रेख करनी और उसके बाद फिर सब्ज़ियाँ वगैरह होती है। तो बस इसी चक्कर में मम्मी घर में है और अब पापा जो है वो दो साल के बाद रिटायर होने वाले हैं। इस दिसंबर से दो साल रह जाएगी पापा को रिटायर होने को। उसी के चक्कर में घर मम्मी जो है वो धीरे धीरे कंप्लीट कर रहे हैं ताकि हाँ, फिर वहीं रहना है आके। तो पापा अभी शिमला में अकेले ही रहते हैं, खाना वगैरह खुद से बनाते हैं।
ये और पीछे चल गई।
हाँ तो चलिए पहले मैं इसको जो निकाल के दे देती हूँ, नहीं तो ये मुझे बहुत परेशान करेगी। और चाय पी लेती हूँ अपनी। तो बस थोड़ी देर हम लोग बैठे, चाय पी, उसके बाद बच्चों का थोड़ा बहुत होमवर्क देख लिया था, उसके बाद खाना तो हमारे पास बना था, बस चावल बनाए और चपातियाँ भी आज नहीं बनाई, चावल ही खा लिए क्योंकि थक से जाते हैं ना तो फिर मन नहीं करता। तो बस यहाँ पर सब लोगों ने खाना खा लिया है और मुझे भूख सी नहीं थी, कुछ आकर चाय पी थी, बिस्किट ले लिए थे, उसके बाद भूख सी बंद हो गई थी, तो सबसे लास्ट में खा रही हूँ मैं खाना और बाकी सबने जो है वो खा लिया है।
तो ना खाना वगैरह हो गया और साढ़े दस का टाइम हो गया और मैं ना इसमें लगी हुई थी, ये जो सूट्स है तो ये मैंने निकाल दिए हैं, बाजू वगैरह पूरी अलग कर दी है और दोनों सूट से तो फिर वो कर देंगे भैया, नहीं तो फिर मना ही कर रहे थे। मैंने कहा नहीं भैया कर दो प्लीज़, तो ये सारा खोल दिया है मैंने, अब दोबारा से वो कटिंग करेंगे और फिर जाकर कहीं ये बनेंगे क्योंकि मैरिज है नेक्स्ट बीस से तीस के बीच में ना बहुत सारे फ़ंक्शन है, तीन तीन मैरिज है, लावण्या का बर्थडे है, मेरी एनिवर्सरी भी है और कज़न की मैरिज भी है और बहुत कुछ है। और उसके बाद फिर करवा चौथ है, दिवाली, दशहरा, तो सूट ना हमने सिलने को दे दिए हुए हैं। तो सिस्टर का जो है मैं दुपट्टे दिखा देती हूँ आपको। सिस्टर का ये वाला है, बनारसी दुपट्टे वाला, डार्क ग्रीन कलर का है और उसका ये दुपट्टा है और उसका करवा चौथ का नहीं है ये, उसका मैरिज का है और मैंने दे दिया है करवा चौथ के लिए, मेरा ये वाला है। कलर ये डार्क रानी सा कलर है, पर ये देखने में रेड लग रहा है। अब आप जैसा भी समझ लो ये कलर है। पिछली बार मुझे काफ़ी कमेंट्स थे कि कलर आप थोड़ा ब्राइट सा कलर पहनना, जैसे रेड, ऑरेंज, इस तरीके के येलो करवा चौथ पे अच्छे लगते। तो फ़र्स्ट टाइम मैंने ऐसा कलर ट्राई किया है। ये दुपट्टा है, कलर इसमें थोड़ा कुछ अलग ही आ रहा है, रेड सा आ रहा है इसमें, पर रेड नहीं है, रेड नहीं है और थोड़ा ऐसा है रानी सा है, कुछ अलग सा ही कलर है, पता नहीं। ये वाला ये दुपट्टा है, तो मैंने सिंपल सूट है, आ, सिर्फ ये दुपट्टे पे ही वर्क है और थोड़ा सा पल्ले में है, गले में है, बाकी जब पहनूंगी तब आप देख लेना। तो सिस्टर वैसे सिलती तो यही है, रामपुर ही सिलती है, पर ऐसा नहीं है वो रोडू भी सिलवा लेती है, वहाँ जल्दी सिल देते हैं। और जो मेरे वाले टेलर भैया हैं उनके पास टाइम नहीं होता है, मतलब बहुत सारा रश होता है उनके पास, तो उनके पास जल्दी देने पड़ते हैं। तो बस अब ये मैं यहाँ पैक कर दूँगी और ये देखती हूँ, कल तो संडे है, कोई परसों जाएगा तो ठीक है, नहीं तो मम्मी जाएंगे उनके हाथ भिजवा दूँगी। और ये भी रख देती हूँ मैं, अब पता नहीं कैसा लगेगा। और एक मैं भी ऐसा सिलवाऊँगी, ये मेरी आ, मेरी शॉप के ही सूट हैं ये। आ, इसमें जो है वो सारे बिक गए थे, कलर वो नहीं रहे, एक ब्लैक कलर रह गया है सिर्फ। तो अब मैं सोच रही थी कि ब्लैक कलर, अब मैं सोच रही थी पता नहीं ब्लैक कलर मुझ पर अच्छा लगेगा कि नहीं। नहीं कलर तो अच्छा लगता है, मतलब जैसे मैरिज वगैरह है उसका दुपट्टा पिंक कलर का है, बाकी ये सारे ख़त्म हो गया। और एक बात मैं और कहूँगी, काफ़ी कमेंट थे जब मैंने अपनी शॉप दिखाई थी, उसके बाद मैं बीमार हो गई थी, तो उस पर ना काफ़ी कमेंट थे कि आप पिंक प्लाजो कितने का है, ये कितने का है, वो कितने का है, कि आप भिजवाए भिजवा दोगे हमें यहाँ कि नहीं, हम मतलब आप ऑनलाइन बिज़नेस करोगे। तो वैसा तो हमारा कुछ नहीं था, मैंने आ, मतलब कभी हमने ऐसा सोचा नहीं ऑनलाइन। पर अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोग चाहते हैं कुछ लेना, किसी चीज़ का रेट जानना, तो मैं शॉप जाऊंगी और मैं वीडियो बना दूंगी। और वो जो है वो मैं इस चैनल पर नहीं बनाऊंगी। अगर बहुत सारे कमेंट्स हुए कि हाँ हमें कुछ चाहिए, ख़रीदना है, तो वो मैं दूसरे चैनल पर अपलोड कर दूंगी, सिंप्लीफाइड ब्यूटी पर। और वहीं से आप फिर अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप मुझे बता देना कमेंट करके, मैं आपको रेट बता दूंगी जो रेट होगा। और भेज सकते हैं, क्योंकि भेजने के लिए भी देखिए पैकिंग के लिए भी सामान चाहिए होता है। तो उसके बाद ना मैं बोलना ही भूल गई थी ये बात, काफ़ी कमेंट थे उस पर किन्नौर से भी था और पंजाब से थे, काफ़ी जगह से थे कि प्लीज़ आप भिजवा दो ये सूट वो सूट। तो सूट तो अब बहुत कम हो चुके हैं, मतलब आधे से आधे हो चुके होंगे कम से कम। मैं भी शॉप नहीं गई, कल गई थी थोड़ी देर, उस आज गई थी थोड़ी देर, कल बोल रही हूँ, आज गई थी थोड़ी देर जब रामपुर गई थी। और उसके बाद मतलब मैं नहीं बैठी शॉप पे, बहुत दिनों में मैं नहीं थी। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो मुझे बता देना कमेंट करके, तो मैं जो है वो दूसरे चैनल पर डाल दूँगी। अगर आपको कुछ पसंद आता है, आपको रेट अच्छा लगता है तो कोशिश करेंगे भिजवाने की। आ, तो चलिए अब बातें बहुत सारी हो गई हैं, अब इस वीडियो को भी करते हैं एंड। छोटा सा था, कुछ ज़्यादा नहीं था। हाँ तो मैंने कहा चलिए बना लेते हैं। आप लोग कहते हैं डेली रूटीन ही शेयर कर दिया करो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good night, take care.